Welcome to sirf study. आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल sirf study में। आज हम समझेंगे black fungus, white fungus, yellow fungus के symptoms क्या हैं, प्रिवेंशंस क्या हैं, ट्रीटमेंट क्या हैं। फिर उसके बाद हम समझेंगे कि एपिडेमिक, पेंडेमिक, एंडेमिक, इससे भी ज़्यादा खतरनाक इन्फोडेमिक क्यों है। ठीक है, आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ठीक है, सबसे पहले जानते हैं, ये थोड़ा मीम्स के जरिए समझाने की कोशिश की गई है। जैसे कि अब की महामारी, पहले कोरोना आया, उसके बाद की क्या महामारी आई, कोरोना के जस्ट बाद कोरोना की फर्स्ट वेव आई, सेकंड वेव आई, अब थर्ड वेव की तैयारी चल रही है। ठीक है, तो मीम्स के माध्यम से उसे दिखाने की कोशिश की गई है। जैसा कि अब देखो, जैसे कि ये क्या है, ये आम इंसान भी बोल सकते हैं, पेशेंट भी बोल सकते हैं। पहले क्या आया, पहले तो कोविड नाइन्टीन आया, उसके बाद उसकी first wave, then second wave, then third wave. ठीक है, थर्ड वेव की प्रिपरेशन चल रही है अब। ठीक है, फिर उसके बाद क्या आया, उसके बाद आया हमारा black fungus. ठीक है, जिसका साइंटिफिक नेम, वैज्ञानिक नाम क्या था, साइंटिफिक नेम की बात करें black fungus की तो वो है mucormycosis, मतलब कि इसे mucormycosis नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, बात करें white fungus, ठीक है, तो white fungus का साइंटिफिक नेम की बात करें तो कैंडिडोसिस। ठीक है, फिर उसके बाद जस्ट उसके बाद yellow fungus आ गया। yellow fungus के बाद अब कल की अपडेट देखें तो एक और अपडेट, एक और आ गया फंगस, कौन सा, एस्पराग्लोसिस इन्फेक्शन, ये भी एक फंगल इन्फेक्शन है। ठीक है, अब क्या हुआ, जैसे कि इससे हमें दिखाई देगा, ये एक पॉपुलर मूवी का सीन है धमाल का। ठीक है, उससे तुम समझ पा रहे होगे कि ये बंदा एक, ये एक तरीके से आम आदमी है या फिर एक पेशेंट से जो कि कोविड नाइन्टीन से रिकवर हो चुका है। ठीक है, तो उसके लिए क्या क्या खतरा है, जो कोविड नाइन्टीन से रिकवर हो चुका है उसके लिए खतरा, पहला खतरा जो कि black fungus है, mucormycosis, मतलब कि जो कि चौदह से ज़्यादा राज्यों में अभी महामारी घोषित हो चुका है। ठीक है, उसके बाद बात करें तो क्या आ गया, जैसे ही black fungus के बाद क्या आ गई, एक और नई अपडेट्स आई, white fungus. White fungus के बाद देखा हमने yellow fungus, फिर उसके बाद आ गया हमारा एस्परगिलोसिस। ठीक है, ये चारों आ गए। ठीक है, वही चीज हमने यहां दर्शाने की कोशिश करी है। पहले क्या आया, पहले आया कोरोना। ठीक है, जो कि किस जो कि किस वायरस से होता है, सार्स कोव टू। ठीक है, तो पहले आया कोरोना, फिर कोरोना की क्या आई, first wave, then second wave, अब प्रिपरेशन किसकी, थर्ड वेव। ठीक है, तो क्या आई, पहले फर्स्ट वेव, ठीक है, फिर सेकंड वेव, then क्या आई, थर्ड वेव आने को है। उसके बाद क्या आ गया, जस्ट बाद black fungus. ठीक है, फिर उसके बाद white fungus, then yellow fungus, then aspergillosis. ठीक है, और थर्ड वेव की प्रिपरेशन चली रही है। इसका मतलब क्या है, जो हमारे पास हमारे ऊपर प्रॉब्लम्स हैं वो दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन नई नई प्रॉब्लम क्रिएट हो रही हैं, ठीक है। वो चीज़ ही समझेंगे हम इस वीडियो के अंदर, इन चारों के बारे में। मेनली हम इन चारों के बारे में समझेंगे, क्या है हमारा black fungus, ठीक है, क्या है white fungus, फिर उसके बाद yellow fungus भी समझेंगे, और फिर लास्ट क्या देखेंगे हम, थोड़ा देखेंगे किसके बारे में, एस्परगिलोसिस के बारे में भी देखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये न्यू अपडेट्स है, अभी कल की अपडेट है, ठीक है। देखते हैं पहले तो जैसा कि मैंने बताया क्या black fungus, white fungus, yellow fungus के बारे में हम क्या क्या जानेंगे, इनके बारे में हम समझेंगे कि इनके सबसे पहले जानेंगे इनके symptoms क्या हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे हम ट्रीटमेंट्स, ठीक है, फिर प्रिवेंशंस, रिस्क किसके लिए हाईली रिस्की हैं, किसके लिए लो रिस्क होंगे, डायबिटीज़ के पेशेंट्स, स्टेरॉइड्स ले रहे पेशेंट्स, या फिर वेंटिलेटर पे जो पेशेंट्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक क्यों है, ठीक है, तो उस बारे में भी समझेंगे। उसके बाद क्या देखेंगे, मेडि मेडिसिन क्या है, मतलब कि ऐसा तो नहीं है हम सजेस्ट करेंगे या रिकमेंड करेंगे, लेकिन फिर भी रिसर्च के बाद जो भी मतलब कि ऑथोराइज मेडिसिन हैं, एक या दो जिसके जो भी हैं उनके बारे में हम बताएंगे इस वीडियो के अंदर, ठीक है। उसके बाद क्या है, गवर्नमेंट guidelines क्या है, किसके बारे में, black fungus के बारे में, क्योंकि ये फोर्टीन स्टेट्स में क्या हो चुका है, एपिडेमिक घोषित हो चुका है, और दो यूनियन टेरिटरी में भी, ठीक है। कितने, किस स्टेट में, गुजरात में सबसे ज़्यादा क्यों स्टेट है, क्यों है गुजरात स्टेट में इतने ज़्यादा मरीज, या फिर बात करें महाराष्ट्र की, आंध्र प्रदेश की, ठीक है, तो उसके बारे में भी जानेंगे इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो हम इनके बारे में समझेंगे, ठीक है, किस किस के बारे में, black fungus हो गया, white fungus हो गया हमारा, फिर उसके बाद येलो हो गया, इन तीनों के बारे में, तीनों के symptoms भी देखें, प्रिवेंशन क्या होंगे, प्रिकॉशंस क्या होंगी, ये सब इसके वीडियो के अंदर हम देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या जानेंगे हम, सबसे पहले जैसा कि गवर्नमेंट की guidelines भी हैं, ठीक है, किसके लिए ये सबसे ज़्यादा हार्मफुल है, ठीक है। मान लिया जो कोविड से रिकवर कर रहे हैं अभी, ठीक है, उनके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, ठीक है, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी डाउन हो गई है, क्योंकि उन्हें उस टाइम पे कोविड से रिकवर कर, करते टाइम उन्हें स्टीरॉइड्स भी दिए गए हैं, ठीक है, और कुछ उनके अंदर कोविड का वायरस भी है उनसे, क्योंकि उसके एंटीजन से एंटीबॉडी बहुत लड़ी है हमारी, जो हमारे इम्यून सिस्टम की, जो इम्यून सिस्टम है एंटीबॉडी क्रिएट की है, ठीक है, तो उसकी वजह से उनका जो इम्यून सिस्टम है वो थोड़ा डाउन चला गया है, इस वजह से उन्हें खतरा बहुत ज़्यादा है। तो उसे समझेंगे कि हमारा कैसे जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो कैसे हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स करता है, कैसे लो रेस्पॉन्स करता है, वो चीज़ें भी हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। सबसे पहले क्या है, सबसे पहले दो चीज़ें हैं, किसी भी डिसीज़ को या किसी भी उसके प्रकल्प को, symptoms को समझने से पहले हमें ये जानना जरूरी है कि ये कोई भी चीज़, कोई भी फंगल इन्फेक्शन या कोई मान लिया वायरस इन्फेक्शन कैसे हमारी बॉडी को इन्फेक्ट करता है, ठीक है, उसके बाद कैसे हमारी बॉडी रेस्पॉन्स करती है। जो रेस्पॉन्स जो किसी डिसीज, मान लिया ये ये हाथ है, इस पे इस पे कोई कट लगा, हम इस हाथ पे, इसका मतलब क्या हुआ, कट लगने के बाद तुरंत बाद तो इससे ब्लीडिंग स्टार्ट होगी नहीं, ठीक है, कुछ देर ब्लीडिंग साथ के साथ भी स्टार्ट होगी, तो मतलब कि जो दर्द, जो पेन होना स्टार्ट होगा वो कुछ देर बाद होगा। वो जब होगा इसका मतलब उस टाइम पे क्या हुआ, हमारी बॉडी ने रेस्पॉन्स करना स्टार्ट कर दिया, उसे बोलते हैं इन्फ्लेमेशन, मतलब कि उत्तेजना। जैसे मान लिया एक और सिंपल तरीके से समझते हैं, जैसे मान लिया हमने वैक्सीन लगाई, वैक्सीन लगाने के बाद क्या होगा, वैक्सीन लगवाने के तुरंत बाद फीवर नहीं आता। वैक्सीन लगवाने के बाद चांस है पेन हो, जिस जगह हम हमने जो इंटरवेन इंजेक्शन लगवाया वहां पे हमारा पेन होना स्टार्ट हो जाए, सूजन आ जाए, या फिर मान लिया बुखार हो जाए। इसका मतलब ये है कि अब क्या हुआ, जैसी ही हमारी वैक्सीन लगी हमारी इम्यून सिस्टम ने एंटीबॉडी जनरेट करनी स्टार्ट कर दी। इसका मतलब जब एंटीबॉडी जनरेट हो रही है तो क्या होगा, हमारी बॉडी को, बॉडी के अंदर क्या हो रहा है, इन्फ्लेमेशन हो रही है, उत्तेजना प्रोड्यूस हो रही है। तो इसका इसका ये एक तरीके से ये एक तरीके से उसका सेंस है कि हाँ उसके अंदर इन्फ्लेमेशन, हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो गया है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें जानना है क्या है इन्फेक्शन और क्या है हमारा इन्फ्लेमेशन। इन्फेक्शन जैसे कि इन्फेक्शन, सबसे पहले इन्फेक्शन। अब इन्फेक्शन क्या है हिंदी भाषा में समझें तो संक्रमण। अब वो कोई भी जो कोई भी बीमारी है, कोई भी डिसीज है, क्या हो सकती है, वो जीवाणु जनित हो सकती है, विषाणु जनित हो सकती है, मतलब कि वायरस से हो सकती है, बैक्टीरिया से हो सकती है, प्रोटोजोआ से हो सकती है, फंगस से हो सकती है। ठीक है, तो ये जो चारों चीजें हैं ये क्या हैं, इन्हें बोलते हैं हम मेडिकल लैंग्वेज में पैथोजेंस। ठीक है, तो ये पैथोजेंस है। पैथोजेंस क्या हो सकता है, पैथोजेंस हमारा क्या हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है, पैथोजेंस हमारा क्या हो सकता है, वायरस हो सकता है, ठीक है, फंगस हो सकता है, या फिर हमारा क्या हो सकता है, पैथोजन हमारा प्रोटोजोआ हो सकता है। ठीक है, मतलब क्या हुआ, यदि बात करें पैथोजेंस की तो बैक्टीरिया मतलब कि क्या है, बैक्टीरिया क्या है हमारा, ठीक है, बैक्टीरिया हो गया हमारा जीवाणु, वायरस क्या हो गया हमारा विषाणु, फंगस क्या हो गया हमारा एक तरीके से मान सकते हैं कवक, और ये प्रोटोजोआ परजीवी। ये चार टाइप के हमने क्या दिए, पैथोजेंस। अब पैथोजेंस का पूरा पार्ट हमारे लिए हार्मफुल नहीं होता, उसका कोई पार्ट जिसे हम रोगाणु बोलते हैं, एंटीजन, वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होता है। ठीक है, तो इन चारों का ही वो पार्ट जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल है उसे बोलेंगे हम क्या, एंटीजन। ये हो जाएगा हमारा एंटीजन, ये हो जाएगा रोगाणु, रोगाणु। अब क्या हुआ, ये रोगाणु जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर एंटर हुआ, जैसे ही इसने संक्रमित करा बॉडी को, उसके तुरंत बाद क्या होंगे, हमारा जो इम्यून सिस्टम है, रोग प्रतिरोधक क्षमता है, वो क्या करेगा, वो एंटीबॉडी जनरेट करेगा। वो जो एंटीबॉडी जो हमारी बॉडी ने रेस्पॉन्स करना स्टार्ट किया, जैसे ही हम इन्फेक्ट हुए, इन्फेक्ट करने के तुरंत बाद हमारी बॉडी ने क्या किया, इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हुआ, उत्तेजना स्टार्ट हुई उसके अंदर। मतलब कि अब क्या कर रहा है, जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो रेस्पॉन्स कर रहा है उस संक्रमित चीज के प्रति। ठीक है, तो क्या होगा, अब जब बॉडी जन बॉडी क्या जनरेट करेगा, एंटीबॉडीज। ठीक है, हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो एंटीबॉडी जनरेट करेगा उसके खिलाफ, ताकि वो क्या कर सके, उसे रेस्पॉन्ड कर सके। ठीक है, लेकिन कभी कभी क्या होता है, मान लिया जितना जो इसके लिए जित, जितने एंटीजन इसने प्रोड्यूस करे हैं उसकी उसके बराबर मात्रा में यदि हमने हमारी बॉडी, हमारे इम्यून सिस्टम ने एंटीबॉडी जनरेट की, इसका मतलब ये हुआ कि उसके केस में क्या होगा, उसके केस में हमारे पास सफिशिएंट एंटीबॉडी है एंटीजन को खत्म करने के लिए, तो क्या होगा, वो उस पर क्या कर लेगा, एक तरीके से वो उस पर विजय प्राप्त कर लेगा। लेकिन यदि बात करें हमारे अंदर कभी कभी किसी किसी बॉडी में क्या होता है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीबॉडी जनरेट हो जाती हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा एंटीबॉडी जनरेट होंगी, इसका मतलब ये हुआ कि हमारे अंदर क्या आ जाएगा, हमारे अंदर आ जाएगा हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स, जिसे हम साइटोकाइन स्टॉर्म में अभी समझेंगे, ठीक है। अब वो बॉडी टू बॉडी डिपेंड करता है किस किसके अंदर ज़्यादा रेस्पॉन्स आ रहा है, किसके अंदर कम रेस्पॉन्स आ रहा है। एंटीबॉडी कि, किसी किसी बॉडी के अंदर बहुत कम जनरेट होंगी, किसी किसी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा जनरेट होंगी, ठीक है। वो हम अगली स्लाइड में समझेंगे। लेकिन जब हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो रहा है, मतलब कि उत्तेजना स्टार्ट हो रही है किसी भी संक्रमण के प्रति, ठीक है, तो उस टाइम पे हमारी बॉडी के अंदर क्या होंगी, बहुत सारी चीजें जनरेट होंगी। जैसे मान लिया हम वैक्सीन लगवाने गए, वैक्सीन लगवाने के तुरंत बाद कुछ बॉडी कुछ इंसान ऐसे हैं जिनके अंदर कोई भी इन्फ्लेमेशन नहीं होता, कुछ इंसान ऐसे हैं जिन्हें फीवर आ जाता है, ठीक है, कुछ ऐसे हैं जिनके जहां जिस हाथ में उन्होंने लगवाई है वहां पे पेन स्टार्ट हो जाता है, स्वेलिंग आ जाती है, हीटिंग हो जाती है, ठीक है। तो कुछ रीजन है जिससे हमें जिससे हम किसका पता लगा सकते हैं, इन्फ्लेमेशन का, ठीक है, उत्तेजना का। जैसे कि हो सकता है उस जहां लगवाया हमने उसको वैक्सीन को, तो वहां हो सकता है क्या पेन होना स्टार्ट हो सकता है इन्फ्लेमेशन के कारण, ठीक है। हो सकता है वहां पे क्या हो, हीटिंग स्टार्ट हो जाए, ठीक है, स्वेलिंग स्टार्ट हो जाए, या मान लिया वो पर्टिकुलर ऑर्गन काम करना बंद कर दे, ये सिचुएशन हो सकती है इन्फ्लेमेशन के केस में, ठीक है। लेकिन ये कब है, ये तब है जब हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स है, हमारे इम्यून इम्यून सिस्टम का हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स है, मतलब कि एक तरीके से जो साइटोकाइन साइटोकाइन स्टॉर्म है वो आ चुका है बॉडी के अंदर, तब के केस है। उसे हम और सिंपल भाषा में समझते हैं। देखो जैसे कि जैसे कि मैंने अभी बताया कि जो पैथोजेंस हैं वो पैथोजेंस कुछ भी हो सकते हैं, वायरस हो सकता है, मतलब कि विषाणु हो सकता है, या बैक्टीरिया जीवाणु हो सकता है, या कवक फंगस हो सकता है, प्रोटोजोआ परजीवी का हो सकता है वो जो पैथोजन है। लेकिन पैथोजन का सारा पार्ट, पूरा का पूरा पैथोजन हमारा हानिकारक नहीं होता बॉडी के लिए, उसका वो पार्ट जो एंटीजन है, रोगाणु, वो हमारे लिए हार्मफुल होता है, उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी एंटीबॉडी जनरेट करती है, ठीक है। अब क्या होगा वो पहले देख लेते हैं उनसे जो जो हमारे पैथोजेंस, जिन पैथोजेंस का हमने नाम लिया है अभी, उनसे कौन कौन सी बॉडी होती है। वैसे तो ये एजुकेशन पर्पज से है, लेकिन एक आइडिया होना चाहिए कि कौन कौन से रोग हैं, डिसीज हैं जो वायरस जनित हैं, या फिर मान लिया बैक्टीरिया जनित हैं, या फिर मान लिया वही फंगस इन्फेक्शन है, ठीक है, उसके बारे में देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं हम, सबसे पहले बात करते हैं हम वायरस की, मतलब कि विषाणु, विषाणु जनित रोग कौन कौन से हैं, मेनली कौन कौन से रोग हैं जो विषाणु से हो सकते हैं। सबसे पहले इसकी ट्रिक है, मेनली रिमेंबर रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक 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 पर्टिकुलर व्यू मिल जाएगा कि हाँ ये ये बीमारियां हैं, ठीक है। वो एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन जो नॉर्मल इंसान है, क्योंकि हमारा मकसद क्या है इसका, इस वीडियो को बनाने का, हमारा बस एक नागरिक, एक जिम्मेदार नागरिक होने के कारण बस क्या अवेयरनेस फैला अवेयरनेस फैलानी है कि हाँ इसके प्रति, मतलब कि एक तरीके से इंफोडेमिक जो पैदा हो रहा है वो ना हो के एक समझ हो कि जो भी चीज़ें हैं उनकी थोड़ी एक समझ हो डीप, ठीक है, उसके बारे में देखना है। तो हम क्या कर रहे हैं, इसके बारे में हम पहले देखते हैं कि वायरस जनित रोग कौन कौन से हैं। ठीक है, तो उनमें से क्या है, पहला जैसे मान लिया हमने ट्रिक बनाई इसकी, क्या रेखा हमें हिट करके पोइचे, पोइचे को रिलेट कर सकते हैं हम किससे, पीछे से, पीछे छोड़ गई। ठीक है, तो अब इसमें हर वर्ड का कोई ना कोई फुल फॉर्म है और उस फुल फॉर्म से हमारा क्या बनेगा, उस फुल फॉर्म से हमारा विषाणु जनित, वायरस जनित क्या बनेगी, कोई ना कोई डिसीज बनेगी, रोग बनेगा। ठीक है, तो देखते हैं पहले, सबसे पहले क्या है, रे, रे से हमें याद रहेगा रेबीज। ठीक है, रेबीज, तो रेबीज क्या है, एक तरीके से हाइड्रोफोबिया है, कुत्ते कुत्ते के काटने से होता है। ठीक है, वो है। उसके बाद इतना टाइम है नहीं कि इन्हें भी एक्सप्लेन करें क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से हम फुल फॉर्म बता रहे हैं, बस एक एक ओवरव्यू के ये ये डिसीजेज हो सकती हैं वायरस से। ठीक है, फिर उसके बाद खा से क्या याद रखेंगे हम, खसरा, या फिर क्या बोलेंगे इंग्लिश में, मीजल्स। ठीक है, बात करें है से, है से हर्पिस हो जाएगा। ठीक है, मे से क्या हो जाएगा, मेनिनजाइटिस, एक तरीके से दिमागी बुखार, मेनिनजाइटिस हो जाएगा। फिर ही से क्या हो जाएगा, हेपेटाइट, हेपेटाइट में भी hepatitis A B C D, ठीक है, जी, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हेपेटाइट है, ये यकृत लीवर से रिलेटेड बीमारी है। ठीक है, अब इतना इन डेप्थ जाने की यहाँ पे टाइम नहीं है। ठीक है, फिर क्या आएगा, कॉन्जंक्टिवाइटिस आ जाएगा। उसके बाद क्या आएगा, फिर आएगा ट्रोकोमा, मतलब कि आई से रिलेटेड डिसीज है ये। ठीक है, फिर उसके बाद देखें तो करके ऐसे आ गया। ठीक है, उसके बाद आ गया हमारा पोलियो। ठीक है, फिर उसके बाद छः से ए से आ जाएगा एड्स, मतलब कि एच I V virus से होता है। ठीक है, एच I V. फिर उसके बाद आ जाएगा हमारा चेचक, मतलब कि स्मॉल पॉक्स, सबसे पहले जो टीका हुआ, टीके की खोज हुई वो भी इसी की हुई, स्मॉल पॉक्स की, चेचक की। उसके बाद आती है छोटी माता, दो टाइप की होती है, एक होगा चिकन पॉक्स, एक होगी स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स Hindi में चेचक बोलते हैं और जो चिकन पॉक्स है उसे छोटी माता। ठीक है, उसके बाद छः से यदि हम छः से हो गया छोटी माता, उसके बाद डे बचा, तो डे से क्या होगा, डे से होगा डेंगू ज्वर। ठीक है, डेंगू फीवर हो जाएगा। ठीक है, अब जैसे कि ये तो हो गया वायरस जनित। ठीक है, फिर हम क्या किसके बारे में पढ़ेंगे, हम इसमें टाइफाइड के बारे में जानेंगे, टाइफाइड किसके अंदर आएगा। ठीक है, डेंगू हो गया। उसके बाद गैसे आ जाएगा हमारा गलसुआ, ठीक है, मतलब कि मम्स। उसके बाद देखें हम तो ई, ई से आ जाएगा हमारा इन्फ्लुएंजा, मतलब कि एक तरीके से फ्लू, जिसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर भी स्टडी कर रहे हैं और बहुत एक लगभग एक साल से, एक डेढ़ साल से हम जिसको क्या कर रहे हैं, झेल भी रहे हैं। ठीक है, तो क्या आएगा, जैसे कि मान लिया अब बात करें हम स्पेनिश फ्लू। ठीक है, स्पेनिश फ्लू भी क्या आएगा, फ्लू के अंदर ही आएगा, जो कि कब आया था, नाइनटीन एटीन टू नाइनटीन ट्वेंटी। ठीक है, कहां से स्टार्टिंग हुई थी, स्पेन से, लेकिन भारत में भी इसने अपना हड़कंप मचाया था। ठीक है, लगभग वन पॉइंट सेवन फाइव करोड़ लोग मरे थे, जबकि उस टाइम पे नाइनटीन एटीन के टाइम पे जो भारत की जनसंख्या थी वो थी हमारी लगभग पच्चीस करोड़। ठीक है, मतलब ये हुआ कि लगभग अप्रॉक्स फाइव टू, ये दिखाई नहीं देगा, Five to six percent death rate था, मोर्टेलिटी रेट, ठीक है। अब क्या हुआ, अब इस फाइव टू सिक्स परसेंट जनसंख्या उस टाइम पे क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी। जबकि अब की बात करें हम कोरोना वायरस में तो क्या है, टू परसेंट, ठीक है, मतलब कि बहुत ज्यादा जनसंख्या इफेक्ट हुई थी, इफेक्टेड हुई थी इस स्पेनिश फ्लू से, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें तो स्वाइन फ्लू भी है, टू थाउजेंड नाइन में स्वाइन फ्लू भी आया, बर्ड फ्लू हो गया, फिर उसके बाद अब कोरोना वायरस हो गया। कोरोना वायरस भी अब की बात नहीं है, नाइनटीन सिक्सटी से चला आ रहा है, ठीक है, जैसे कि जैसे कि मर्स हो गया, ठीक है, अब सार्स हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे सार्स में भी इसके दो वायरस हैं, जैसे कि अब जो हमारा वायरस है उसका नाम क्या है, उसका नाम है सार्स कोव टू, ठीक है। मतलब कि यदि इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो सार्स की क्या आ जाएगा, अब ये आ जाएगा हमारा सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, और कोव का मतलब हो गया कोरोना वायरस डिसीजेस, और कोविड की बात करें तो यहाँ क्या आएगा, कोरोना वायरस डिसीज। और कब आई थी ये, कब आई थी, टू थाउजेंड नाइनटीन में, इस वजह से इसमें नाइनटीन भी है। यदि इसकी बात करें को की, तो इसका यदि थोड़ा और एक्सपेंड करें तो इसका मतलब है चाइना ओरिजिनेटेड वायरस, ठीक है। तो वो देख लिया, मतलब कि ये भी क्या थे, इसके दो वायरस के नाम है जिससे कोविड होता है, ठीक है, कोविड नाइनटीन होता है, तो वो क्या हो जाएंगे, वो हो जाएगा हमारा SARS CoV one, SARS CoV two, ये वायरस के नाम है। इसका मतलब इन वायरस से होता है क्या हमारा इन्फ्लुएंजा, मतलब कि एक तरीके से फ्लू, ठीक है। तो अब हमने ये देख लिया, ये वो डिसीज हैं, बीमारियां हैं जो किसके किससे जनित हैं, जो कि हमारी क्या है, एक तरीके से विषाणु जनित है, वायरस जनित है, ठीक है। उसके बाद दूसरा देखते हैं, दूसरा बात करें हम यदि किसकी, सबसे पहले बैक्टीरिया की, तो इसकी भी हमने एक ट्रिक बनाई है जिससे कि हम कुछ समझ मिलेगी, एक माइनर सी समझ मिलेगी कि कौन कौन सी बीमारियां हैं जो बैक्टीरिया से होती हैं, मतलब कि किससे होती हैं, जीवाणु से होती हैं। तो देखते हैं पहले, तो इसकी भी ट्रिक क्या है, इसकी ट्रिक है पंडित का टीका न्यू है बिटिया। तो इससे क्या होगा, पैसे हमें याद रहेगा प्लेग, जो कि चूहे से फैली थी, हमारे यहाँ भी इसने हड़कंप मचाया था भारत में भी। उसके बाद बात करें डी की, तो डीपीथीरिया, ये तीन से चार साल के बच्चों में होती है, ठीक है, मतलब कि एक जाली हो जाती है गले के पास, ठीक है, इतना टाइम नहीं है मतलब बताने का ना, तो एक्सप्लेन करते सब है। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद काली खांसी, कुकर खांसी, मतलब कि ये हुपिंग लिख दिया, ये है वूपिंग कफ, ठीक है, काली खांसी हो गई, क्या हो गया, टीटनेस हो गया, ठीक है, न्यूमोनिया, ठीक है। जबकि न्यूमोनिया हमें लगता है उस इंसान को, क्योंकि न्यूमोनिया के भी जो symptoms है, क्योंकि न्यूमोनिया भी किसको इफेक्ट करता है, फेफड़े को, मतलब कि लंग्स को इफेक्टेड करता है, जबकि कोविड नाइनटीन भी, ठीक है। जबकि ये क्या है, न्यूमोनिया क्या है हमारा, ये है हमारा बैक्टीरिया जनित, मतलब कि कैसा है, ये है हमारा जीवाणु जनित, और जबकि कोविड क्या है, वायरस जनित, मतलब कि विषाणु जनित, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन होता है क्योंकि इसके symptoms भी लगभग सेम है। फिर बिटिया से हमें क्या रिलेट कर लेंगे, बिटिया से हम याद कर लेंगे बैक्टीरिया, मतलब कि जीवाणु से होने वाले रोग हैं ये, ठीक है। तो हमने देख लिया क्या, निमोनिया हो गया, हैजा हो गया, मतलब कि कोलेरा हो गया, टीटनेस हो गए, ठीक है। टीटनेस मतलब कि कोई भी यदि आयरन से रिलेटेड चीज बॉडी में लग जाती है उसके बाद होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं हम अब आ गए हम, ये है गंजा दामाद खाए फ्रूट, मतलब कि ये क्या है, ये वो वायरस है जिसमें हमारा फंगल इन्फेक्शन में जैसे कि white fungus, black fungus, yellow fungus ये आए हैं, वही फंगस से होने वाली बीमारियां हैं ये, ठीक है, फंगल इन्फेक्शन डिसीज है। अब आते हैं तो फंगस से क्या होगा, गंजापन, ब्लैंडनेस हो गया। उसके बाद इससे क्या आएगा, दा से हम याद करेंगे दाद, मतलब कि रिंग वॉर्म। फिर दमा, जो दामाद है, गंजा दामाद खाए फ्रूट, फ्रूट क्या है हमारी ट्रिक है, तो दूसरे देश आ जाएगा हमारा दमा, अस्थमा, ये भी क्या है, एक एक तरीके से फंगल डिसीज है, ठीक है। उसके बाद खाए से याद रखेंगे हम खाज, खुजली, ये भी जो इचिंग है हमारी वो भी किसके अंदर आएगी, फंगल इन्फेक्शन के अंदर आएगी, ठीक है। फिर एक और डिसीज है क्या, एथलीट फ्रूट, ठीक है। तो जो एथलीट फ्रूट है ये भी क्या आएगा, ये भी आएगा हमारा एथलीट फ्रूट भी किसके अंदर, कवक, मतलब कि फंगल इन्फेक्शन के अंदर आएगा, ठीक है। फिर बात करें हम किसकी, लास्ट हमारा क्या बचा, प्रोटोजोआ, परजीवी से होने वाले रोग, ठीक है। तो परजीवी में क्या आएगा, पापा काम पे सोते हैं, ट्रिक क्या है, पापा काम पे सोते हैं, ठीक है। फिर उस पे उससे क्या आ जाएगा हमारा, सबसे पहले याद रखेंगे हम पायरिया, ठीक है, दांतों में, ठीक। उसके बाद क्या आएगा हमारा पेचिस, मतलब कि डाइजेंट्री। उसके बाद आते हैं हमारा काला ज्वर, मतलब कि ब्लैक फीवर। उसके बाद क्या आएगा, मलेरिया, और क्या सोने की बीमारी, मतलब कि स्लीपिंग सिकनेस, मतलब कि निंद्रा रोग, ठीक है। ये भी क्या है, अब हमने ये समझ देख ली, मतलब कि ये पैथोजेंस हैं, ठीक है, मतलब कि ये बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, इनसे होने वाली डिसीज है, ठीक है। उनके बारे में हमें एक जस्ट ओवरव्यू ले लिया कि ये ये बीमारियां इन फंगल इन्फेक्शन से हो सकती हैं, या फिर ये वायरल इन्फेक्टेड हैं, या फिर बैक्टीरिया इन्फेक्टेड हैं, वो सारी डिसीज हमने एक जस्ट ओवरव्यू उसके बारे में ले लिया, ठीक है, जिससे हमें आगे समझने में थोड़ी आसानी हो, ठीक है। उसके बाद देखते हैं, अभी जैसे कि मैंने बताया इन्फेक्शन, इन्फेक्शन क्या है, एक तरीके से संक्रमण, मतलब कि हमारी बॉडी किसी वायरस से, बैक्टीरिया से, फंगल से इन्फेक्टेड हो गई तो वो आ जाएगा संक्रमण, ठीक है। उसके अगेंस्ट जो हमारे इम्यून सिस्टम ने रेस्पॉन्स किया वो है इन्फ्लेमेशन, ठीक है। वो इन्फ्लेमेशन यदि लिमिट में है तो हमारे लिए हानिकारक नहीं होगा, लेकिन वो यदि बहुत ज़्यादा हो रहा है बॉडी में, मतलब कि छोटी सी चीज़ है उसके लिए बहुत ज़्यादा रेस्पॉन्स हो रहा है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स, ठीक है, बहुत ज़्यादा रेस्पॉन्स कर रहा है हमारा इम्यून सिस्टम, उसे ही बोलते हैं हम साइटोकाइन साइटोकाइन स्टॉर्म। इसमें क्या होगा, इसमें जैसा कि मैंने बताया यह मनुष्य के शरीर में आंधी की तरह आता है, मतलब कि साइटोकाइन का क्या आ जाएगी, आंधी आ जाएगी। हमारे शरीर के फेफड़ों में यदि कोरोना वायरस प्रवेश कर जाता है, ठीक है, हमारे शरीर में एंटीबॉडी पैदा होती है, जैसे कि मैंने अभी बताया था, यह कोरोना वायरस से लड़ने की रोग प्रतिरोधक क्षमता को क्या कहता होती है, जब ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत बढ़ जाती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, अभी बताया हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स कहते हैं, ठीक है। अब किसे ये होगा, किसके अंदर, शरीर के अंदर, मतलब कि जो हमारे फेफड़े हैं उनके अंदर साइटोकाइन स्टॉर्म आ गया, मतलब कि एक तरीके से मैसेज का ट्रांसफॉर्मेशन हो गया कि हमारे बॉडी के अंदर शत्रु आ गया है, ठीक है, उसने मैसेज ट्रांसफर कर दिया सबको। इसका मतलब क्या हुआ, यदि साइटोकाइन स्टॉर्म है, मतलब कि इसका मतलब ये हुआ कि बहुत ज्यादा जो हमारी बॉडी है वो बहुत ज्यादा रेस्पॉन्स कर रही है, ठीक है। इससे क्या होगा, कोरोना वायरस था हमारी बॉडी को, जो हमारे फेफड़े हैं, लंग्स हैं, उन्हें इन्फेक्ट कर ही रहा है, प्लस हमारा जो इम्यून रेस्पॉन्स है, मतलब कि जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, ठीक है, हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स है, वो भी हमारे लंग्स को क्या कर देगा, अब इफेक्ट करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। जैसे कि मान लिया एक एग्जांपल से समझते हैं, ठीक है, ये डायग्राम तुमने देखा होगा, ठीक है, किसका है ये, सिंह is king movie देखी होगी, उसमें क्या हुआ, मान लिया गांव वालों ने उससे बोला कि ये मुर्गी है, इसे पकड़ के तो हमें दे दे, ठीक है, किसी भी तरीके से। तो फिर उसके बाद यदि मूवी देखी हो उसमें उसमें क्या होता है, उस मुर्गी को पकड़ने के लिए पूरे गांव में हड़कंप मचा देता है, ठीक है, मतलब जितने की मुर्गी होगी दस हज़ार मुर्गियों के बराबर की कोस्ट का, तो वो क्या कर देता है, नुकसान कर देता है, ठीक है। सेम चीज यहाँ है, ठीक है। इसमें क्या होगा, जैसे मान लिया एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम, जैसे मान लिया दो चीजें हैं, एक ये मूवी देखी होगी, कौन सी ये मूवी, कौन है ये, बल्लाल देव, और ये कौन है, बाहुबली, ठीक है। अब ये दोनों यदि फाइट करने के लिए गए हैं, क्या नाम था उसका, काल के शायद, ठीक है, उससे कर, युद्ध करने के लिए गए हैं, तो ये क्या था, ये इसका काम क्या था, क्योंकि इसे क्या, इसे महाराजा का घोषित किया गया, इसे सैनिक, क्यों, क्योंकि इसने क्या किया, बाहुबली ने बाहुबली ने क्या किया, एक हाथ से तो क्या करा, संहार करा किसका, शत्रु का, लेकिन एक हाथ से उसने अपनी प्रजा को भी बताया बचाया, ठीक है। लेकिन इसने क्या किया, दोनों हाथों से क्या किया, संहार, अपना हो पराया हो सब धो, ठीक है। तो इसके केस में क्या हुआ, इसने ना अपनी बॉडी को देखा, यही का, यही काम होता है किसके केस में, साइटोकाइन स्टॉर्म के केस में, जो साइटोकाइन की आंधी आती है, हाइपर इम्यून रेस्पॉन्स है, उसमें भी ऐसा ही होता है, ठीक है। अब क्या होगा, अब नॉर्मल सी बात है, यदि यदि ये चीज बात करें बहुत ज्यादा रेस्पॉन्स आ रहा है, एंटीबॉडी बहुत ज्यादा जनरेट हो रही है, उसके केस में क्या होगा कि जितनी हमारे हमें यूटिलाइजेशन, जो हमारा प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो जाएगा जितनी एंटीबॉडी में, उससे भी ज्यादा हमारी जो इम्यून सिस्टम है जनरेट कर रहा है। इसका मतलब क्या होगा, वो पहले तो कोरोना कोरोना ही हमारे बॉडी को इन्फेक्ट कर रहा था या इफेक्टेड कर रहा था, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो भी हमारी बॉडी को इफेक्टेड करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। जैसा कि इसके केस में हुआ, ये क्या था, ये प्रॉपर यूटिलाइजेशन है, मतलब कि जितनी हमारे एंटीजन आए, रोगाणु हमारे अंदर आए, उतनी ही हमारे अंदर एंटीबॉडी जनरेट हुई, और क्या हुआ, हम उस रोग से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता लड़ गई, ठीक है। लेकिन क्या हुआ इसके केस में, क्या हुआ इसके केस में, क्या हुआ, उससे भी ज्यादा, मतलब कि मान लिया बॉडी में थोड़ी सी क्या हुई, एक तरीके से खाज खुजली हुई, और उसका इतना रिस्पॉन्स हुआ, एंटीबॉडी इतनी ज़्यादा जनरेट हुई, फिर क्या होता है, ये क्या होगी, हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा इफेक्टेड करना स्टार्ट कर देंगे। तो इस चीज़ को, स्टॉर्म को, जो साई जो साइटोकाइन स्टॉर्म है, साइटोकाइन की आंधी है, उसे कम करने के लिए फिर कुछ मेडिसिन दी जाती हैं। जैसे कि एक ये पॉपुलर मेडिसिन है डेक्सोना या डेक्सामेथासोन, मतलब कि बहुत ज़्यादा साइटोकाइन स्टॉर्म है तो हम एक टैबलेट दे देते हैं, ठीक है। यदि वो बहुत ही ज़्यादा हो गया, ठीक है, उस उस बंदे के अंदर एंटीबॉडी, मतलब उसकी जो इम्यून सिस्टम है बहुत ज़्यादा रेस्पॉन्स कर रहा है, ठीक है, उसके अंदर साइटोकाइन स्टॉर्म बहुत बड़ी मात्रा में आ गया है, तब हम इसके क्या करते हैं, इंटरवेन इंजेक्शन, ठीक है, वो देते हैं, ठीक है। वो क्या करेगा, अब ये एक तरीके से इम्यून सप्रेसिव मेडिसिन है, तो ये क्या कर देंगी, उसकी जो बहुत ज़्यादा रेस्पॉन्स था उसे थोड़ा कम कर देंगी, जिससे क्या होगा, जिससे अब जो नुकसान होगा हमारी बॉडी को वो किससे होगा, वो खाली नुकसान होगा हमारे कोरोना वायरस से, ठीक है। लेकिन तब क्या हो रहा था, तब हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता वो भी हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा इफेक्टेड कर रही थी। अब कम हुआ, उसके बाद क्या होंगे, क्योंकि कोरोना वायरस की तो डिसीज है, हम एंटीवायरल डिसीज देंगे, रेमडेसिविर हो गई, उसके बाद दे देंगे। लेकिन इससे इससे एक नुकसान क्या हुआ, नुकसान इससे ये हुआ कि जब हमने उसे क्या दी, वो मेडिसिन दी, तो इसके बाद क्या हुआ, उसका इम्यून सप्रेस हो गया, मतलब कि उसकी इम्यूनिटी डाउन हो गई। अब क्या होगा, अब छोटी छोटी डिसीज भी, मतलब कि एक तरीके से फंगल इन्फेक्शन भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेंगे, क्योंकि उसकी इम्यूनिटी अब डाउन हो चुकी है, तो और कोई बीमारी बॉडी के अंदर आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हो जाएंगी इस केस में, ठीक है। अब वही चीज़ हम आगे पढ़ेंगे black fungus और white fungus के अंदर, ठीक है। अब क्योंकि अब ये जान लिया हमने कि हमारा इम्यून कैसे होगा। अब ये बहुत ज़्यादा, जब हमारा इम्यून सिस्टम हमने कैसे भी मेडिसिन देके या स्टेरॉइड देके हमने अपनी इम्यूनिटी को क्या कर दिया, डाउन कर दिया। अब जब डाउन हो गया इसका मतलब हमारा शरीर क्या हो गया, अब उस कंपैरिजन में थोड़ा कमजोर हो गया, तो अब और डिसीज से इन्फेक्ट होने के जो खतरा है वो ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है। उसी चीज़ को हम आगे समझेंगे। सबसे पहले क्या आया, जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाने के बाद हम किसी चीज़ से इन्फेक्ट होंगे, वो उनमें से एक है हमारा black fungus, काला कवक बोल दो हिंदी में, या फिर इसे इसका साइंटिफिक नेम है, वैज्ञानिक नाम है क्या, mucormycosis, ठीक है। इसके अंदर क्या होगा, mucormycosis मतलब कि काला कवक एक फंगस है, ठीक है, फंगस संक्रमण है। यह नाक, आंख और मस्तिष्क के पास होता है। इस फंगस को कभी कभी क्या आएगा, rhino orbital cerebral, R O C short में बोल रहे हैं आर ओ सी, ठीक है, mucormycosis भी कहा जाता है। ये इसका दूसरा नाम हो गया, ठीक है। साइंटिफिक नेम मैं बता चुका हूं इसका क्या था, ठीक है, क्या था साइंटिफिक नेम, mucormycosis, ठीक है। यह फंगस यह फंगस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता है, ठीक है। यह संक्रमण नहीं होता है, संक्रमित नहीं होता, मतलब कि ये person to person person to person spread नहीं होता है, इन्फेक्शन ऐसा ना होता बॉडी टू बॉडी, मान लिया जैसे कि कोविड होता है, इस तरीके से नहीं होता black fungus, ठीक है। जैसा कि हम देख रहे हैं ये black fungus है, इस तरीके से इन्फेक्ट करता है, जो कि हम symptoms के अंदर देखेंगे, ठीक है। अब देखते हैं सबसे पहले किस किस चीज़ को कैसे जाने हम कि हमें क्या हो गया, black fungus mucormycosis हो गया। पहले क्या होगा इसके अंदर देखते हैं हम इसके symptoms. Symptoms में क्या होगा, इसके लक्षण क्या हैं, कैसे पता चले हमें कि हमें black fungus हो गया है, ठीक है। तो सबसे पहले इसके जो मेन symptoms है वो क्या है, बुखार रहना, तेज लंबे टाइम तक क्या रहेगा हमें, बुखार, फीवर रहेगा, ठीक है। दूसरा symptoms क्या है, सर में दर्द, सर में दर्द होना, ये भी इसका सिम्टम, मतलब कि एक symptoms से डिफाइन नहीं कर सकते हम कि हमें black fungus हो गया है, ठीक है। कुछ मेन symptoms यदि दिखाई दे रहे हैं तभी हम किसके पास जाएं, डॉक्टर के पास जाएं या हॉस्पिटल के लिए रुख करें अपना, ठीक है। जैसे कि मान लिया सर दर्द होना हो गया, सीने में दर्द, ठीक है। उसके बाद नाक से काले रंग का या पीले रंग का लिक्विड आना, ठीक है, खून का बहना, ठीक है, ये भी इसी का एक सिम्टम है, ठीक है। आंखों का लाल होना, ठीक है। फिर सांस लेने में दिक्कत आना, जो कि कोविड के केस में भी होता है, ठीक है, सांस लेने में प्रॉब्लम आना, ठीक है, मतलब कि ऑक्सीजन जो सैचुरेटेड ऑक्सीजन है उसका लेवल कम हो जाना, चौरानवे से कम हो जाना, वो भी इसका एक symptoms है, ठीक है। उसके बाद आंखों में सूजन, धुंधला दिखाई देना, ठीक है, ये भी है। फिर दांतों का अचानक टूटना, ठीक है, या फिर आधा हमारा आधा जबड़ा क्या हो जाएगा, सुन्न हो जाएगा, ठीक है, वो भी इसी का सिम्टम है। उसके बाद करें साइनस, साइनस की परेशानी हो जाएगी, या फिर नाक बंद हो जाना, ठीक है। ये क्या है, ये कुछ symptoms हैं। मतलब कि ये स्टार्ट कहाँ से होगा, ये यदि black fungus की बात करें तो ये स्टार्ट कहाँ से होगा, साइनस से स्टार्ट होगा। उसके बाद क्या होगा, किसे हमारे हेड को भी, मतलब सर में बहुत ज़्यादा दर्द होगा, साइनस की प्रॉब्लम होगी, नाक से स्टार्ट होगा, ठीक है, उसके बाद सर तक पहुंच जाएगा पहुंचेगा। तो ये क्या है, इसके symptoms हैं, ठीक है। यहाँ यहाँ कभी कभी क्या होगी, स्वेलिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी इस पोर्शन पे, ठीक है, सर में दर्द हो सकता है, बहुत तेज बुखार होगा। तो ये क्या है, ये सब क्या है, इसके symptoms हैं। आंख का कलर रेडिश हो सकता है, ठीक है, ये भी इसका symptoms है। तो हमने क्या जाने, ये क्या थे, ये सारे हमारे क्या हुए, ये हुए हमारे black fungus के symptoms. अब हमने सिम्टम्स जाने, उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है black fungus में कि इसके प्रिवेंशन क्या है, निवारण क्या है। तो सबसे पहले देखेंगे प्रिवेंशन में पहला क्या आएगा, सबसे पहले तो शरीर को हाइड्रेट रखें। हाइड्रेट का मतलब पानी की मात्रा शरीर के अंदर कम ना होने दें, शरीर को हाइड्रेट रखें यानी पानी की कमी न होने दें, मतलब कि नींबू पानी या किसी भी तरीके से जितना भी जितना बॉडी के लिए रिक्वायरमेंट है पाँच से छः लीटर, ठीक है, उतना पानी जरूर लें, ठीक है। तो पहला तो यही हो गया, ठीक है, प्रिवेंशन हमारा निवारण। उसके बाद क्या है, ऑक्सीजन ले रहे हैं तो ह्यूमिडिफायर, साफ पानी का प्रयोग करें। मतलब कि जो ऑक्सीजन लेते टाइम जो ह्यूमिडिफायर यूज करते हैं हम लगाने के लिए माउथ पे, तो उसका क्या होगा, उसमें लिक्विड जो ह्यूमिडिटी होती है तो उसमें क्या करते हैं हम कभी कभी टैप का वाटर लेते हैं, मतलब कि जो सिंपल नल है उनका पानी भर लेते हैं, तो उसमें क्या होता है, उसमें फंगल इन्फेक्शन होने के बहुत ज़्यादा खतरा है। इस वजह से हम उसमें क्या करें, प्योरीफायर पानी का ही इस्तेमाल करें, ठीक है, वो एक बचाव हो सकता है, फिर ठीक है, निवारण हो सकता है। फिर एंटीबायोटिक और एंटी फंगल दवाएं सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर लें, ठीक है, ये भी हो सकता है। अब मान लिया उसके अंदर है तो black fungus या फिर white fungus, जो कि क्या है, एक फंगल डिसीज है, और वो ले रहा है किसकी मेडिसिन, कोविड की, जो कि क्या है हमारी एक वायरस जनित रोग है, ठीक है, तो वो दिक्कत भी है क्योंकि हमें किसकी सलाह पे लेना है, हमें डॉक्टर की सलाह पे लेनी है ये। फिर ठीक है, फिर उसके बाद आता है हमारा black fungus के लक्षण दिखने पर इम्यूनिटी बूस्टर। कोई बहुत सारी बुक हैं, मान बहुत सारी मेडिसिन हैं जो इम्यूनिटी बूस्टर है, मान लिया वो पतंजलि की भी हो सकती है, कुछ मान लिया कोई मल्टी प्रोटीन्स ले रहा है या मल्टी मल्टी विटामिन्स ले रहा है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, जो भी हम अपनी इम्यूनिटी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए जो भी मेडिसिन ले रहे हैं उसे कुछ टाइम के लिए क्या कर दें, बंद कर दें, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा, डॉक्टर की सलाह के बाद ही स्टेरॉइड्स का उपयोग करें। स्टेरॉइड्स का मतलब क्या हुआ, स्टेरॉइड जो कि मान लिया जैसे कि हमारे झोला छाप डॉक्टर हैं, यदि कोई किसी को बुखार हुआ या फिर कोई भी प्रॉब्लम हुई तो क्या होगा, जो उन स्टेरॉइड्स का जो प्राइस है वो जो ऑथेंटिक मेडिसिन है उनसे बहुत कम होता है। तो क्योंकि अभी गांव का कोई एक इंसान है, आम आदमी है, वो क्या जाएगा जाके बीस रुपए थमाएगा डॉक्टर के हाथ में, उसके बाद बोलेगा कि मुझे क्या चाहिए, मुझे दवा चाहिए इस पर्टिकुलर बीमारी की, ठीक है। तो वो उस झोला छाप डॉक्टर की भी कमी नहीं है, वो कमी है हमारी अवेयरनेस की, जागरूकता की, ठीक है, क्योंकि हमें उसके बारे में पता नहीं है, ठीक है। अब यदि मान लिया वो हम बीस रुपये महंगी ले लें उस मेडिसिन को, उससे इतने जितना उसने कम किया उस पैसे को, उससे ज़्यादा तो उसके नुकसान है, क्योंकि स्टेरॉइड्स दे रहा है वो उसके केस में। या मान लिया स्टेरॉइड्स कभी कभी बहुत रेयर केस में डॉक्टर रिकमेंड करता है स्टेरॉइड्स, जैसे कि मान लिया जब कोविड से रिकवर कर रहे होते हैं उस टाइम पे स्टेरॉइड दी जाती हैं, ठीक है। तो ये क्या है, स्टेरॉइड्स क्या करती हैं, हमें इम्यूनिटी को क्या कर देती हैं, डाउन कर देती हैं। तो इसका भी हमें ख्याल रखना है, ठीक है, कि ये स्टेरॉइड्स डॉक्टर की सलाह पे लेनी है और बहुत मजबूरी में ही लेनी है कि हाँ अब बिना स्टेरॉइड्स के काम नहीं चल सकता तभी लेनी है, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये हमारे हमने प्रिवेंशन समझ लिए black fungus के। उसके बाद आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, पहले देखते हैं कि इलाज के लिए, इलाज में सबकी राय जरूरी है। ये इतने हैं क्योंकि ये सब इफेक्ट कर रहा है, हमारे टीथ को भी इन्फेक्ट कर रहा है, हमारे आइज को भी कर रहा है, माइंड को भी कर रहा है, ठीक है। तो सबको, तो हमें कौन कौन से डॉक्टर हैं जिनकी हम सलाह ले सकते हैं, जैसे आंखों के डॉक्टर से सलाह, उसकी राय जरूरी है, न्यूरोलॉजिस्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया हमारा माइक्रोबायोलॉजिस्ट हो गया, या दांतों के डॉक्टर को दिखा सकते हैं। जैसे भी हमारे तुम्हें अब जैसे symptoms हो रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हम डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। उसके बाद किसे दिखा सकते हैं, हमारा इंटरनल मेडिसिन स्पेशलिस्ट हो गया या फिर ई एन टी स्पेशलिस्ट। ये कुछ स्पेशलिस्ट हैं जिन्हें हम फंगस के बाद, इन्फेक्शन के बाद सलाह ले सकते हैं उनसे, ठीक है। उसके बाद आगे नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट है हमारे क्या क्या प्रिकॉशंस रखते हैं, हमें क्या एहतियात रखनी है जब जिससे कि हम इससे इन्फेक्ट ना हो, ठीक है। तो पहला, सबसे पहला तो मास्क लगा कर रखें, प्रॉपर मास्क लगाएं, डबल मास्क लगाएं, वो और ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है। दूसरा, मिट्टी में काम करते समय इस्तेमाल क्या दस्ताने पहने, क्योंकि मिट्टी क्या है, मिट्टी से भी फंगस इन्फेक्शन के फंगल इन्फेक्शन के बहुत ज़्यादा चांस है, ठीक है। तो मिट्टी में काम कर रहे हो, कहीं कोई ऐसा ह्यूमिडिटी वाली जगह है वहाँ पे काम कर रहे हो, तो प्रॉपर प्रॉपर दस्ताने पहन के या बॉडी को कवर करने के बाद काम करें, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उचित, ठीक है, स्वच्छता बनाकर रखें, मतलब कि मैं गंदगी में ज़्यादा चांस है फंगल इन्फेक्शन के, ठीक है, तो स्वच्छता बनाए रखें, ठीक है। उसके बाद क्या है, यह गीली सतह पर विकसित होता है, इसलिए गीली सतह से बचें। मतलब कि क्योंकि जहाँ पे ह्यूमिडिटी होगी ह्यूमिडिटी होगी वहाँ पे, मतलब जहाँ पे आर्द्रता होगी वहाँ चांस ज़्यादा है फंगस होने के, ठीक है। तो इसका मतलब उस जो हमारी आर्द्र जगह है वहाँ से भी बचें। उसके बाद क्या है, डायबिटीज़ के मरीज अपना शुगर लेवल क्या करते रहें, चेक करते रहना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो डायबिटीज़ के मरीज हैं उनकी इम्यूनिटी पहले से ही सप्रेस हो चुकी है, ठीक है, डाउन हो चुकी है, तो उनमें इस चीज़ का ज़्यादा खतरा है। स्टेरॉइड्स ले रहे हैं उनमें भी ज़्यादा खर्चा खतरा है। कैंसर या ट्यूमर के जो मरीज हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा चांस है कि वो इन्फेक्ट हो जाएंगे जल्दी इससे, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी पहले से ही डाउन है, ठीक है। तो उसके बाद अगला क्या है, वही स्टेरॉइड का कम प्रयोग करें, ठीक है। फिर आगे उसके बाद जाते हैं, उसके बाद आ गए हमारे क्या, ट्रीटमेंट्स एंड मेडिसिन्स। मेडिसिन्स क्योंकि हम डॉक्टर तो है नहीं, बस जो मतलब गवर्नमेंट ने रिकमेंड की हैं या फिर मान लिया जिनकी कमी, मतलब कि जो ऑथेंटिक है अभी जिसका यूज हो रहा है इसके केस में, ठीक है, बस वो बता रहे हैं। हम ये रिकमेंड नहीं कर रहे कि ये मेडिसिन तुरंत जैसे ही आप इससे इन्फेक्टेड हो तुरंत इस मेडिसिन को ले लो, ठीक है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। बस जो ऑथेंटिक है उसके बारे में हम बता रहे हैं इसकी, क्योंकि कुछ राज्यों में इसकी कमी भी हो गई है अभी। जिन जिन राज्यों में सबसे ज़्यादा केस देखे जा रहे हैं, गुजरात हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, या फिर मान लिया हरियाणा हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, या फिर मतलब दिल्ली हो गया, इनमें इसकी कमी भी हो गई है अब, क्योंकि पहले से पता नहीं था, इसके स्टॉक तो था नहीं, ठीक है, अब अचानक से इसकी जरूरत पड़ी है, ठीक है। तो क्या होगा यदि ट्रीटमेंट की बात करें तो इसमें क्या होगा, इस दवा का जो कि क्या है हमारा एम्फोटेरेसिन बी, इसका यूज हो रहा है तीनों फंगल फंगल इन्फेक्शन के केस में इसका यूज हो रहा है, ठीक है। कुछ इसके आउट ऑफ स्टॉक भी हो गई है अभी ये। तो काला कवक मतलब कि black fungus mucormycosis केस में क्या करेंगे हम, कुछ मरीजों को ये मेडिसिन दी जा रही है, ठीक है। तो ये मेडिकल ट्रीटमेंट हो गया इसका, ठीक है। बाकी जो भी डॉक्टर सलाह करे, सलाह दे, उसके अकॉर्डिंग हमें ट्रीटमेंट लेना है, ठीक है। अब आते हैं कि नोटिफेबल डिसीज घोषित करने का मतलब क्या है। अब कुछ राज्यों ने इसे घोषित कर दिया गया है क्या, नोटिफेबल डिसीज, मतलब कि एक तरीके से चौदह राज्य और दो यूनियन टेरिटरी ने इसे क्या करा है, एक तरीके से एपिडेमिक एक्ट अठारह सौ सत्तानवे के तहत क्या कर दिया है, ये कर दिया है, इसे हमें नोटिफेबल डिसीज घोषित कर दिया है। जैसे कि क्या है, भारत में महामारी रोग अधिनियम, जैसा कि मैंने बताया अठारह सौ सत्तानवे के तहत एक बीमारी के उल्लेखनीय बीमारी बनाकर, ठीक है, महामारी के रूप में घोषित किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगा सभी सरकारी और निजी अस्पताल जितने भी हैं उनमें उसकी स्क्रीनिंग, ठीक है, या निदान, ठीक है, उसके प्रबंध के लिए कितने केसेस आज ऐड हुए हैं, कितने केसेस नए आए हैं, उसके बारे में बताना पड़ता है। यदि वो एक तरीके से क्या घोषित हो चुकी है, एपिडेमिक एक्ट अठारह सौ सत्तानवे के अकॉर्डिंग क्या हो गई है, वो नोटिफिएबल नोटिफिएबल डिसीज घोषित हो गई है तब, ठीक है। तो वो चीज़ हमने देख ली, ठीक है। अब इसमें कौन कौन से राज्य आए हैं जहां पे ये क्या हुआ है, महामारी घोषित हुई है, ठीक है। तो महा अभी जानेंगे हम कि महामारी क्या है, या स्थानिक क्या होती है, वैश्विक महामारी क्या होती है, इन्फोडेमिक क्या है, इसके बारे में अभी इस स्लाइड के बाद जानेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं किन राज्यों में black fungus मतलब कि mucormycosis को महामारी घोषित किया गया है। तो उनमें कुछ राज्य हैं, जैसे मान लिया पंजाब, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटक, ठीक है, हरियाणा, ठीक है, उत्तर प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ठीक है। मतलब कि ऐसे लगभग कितने फोर्टीन स्टेट जहां क्या कर दिया है, इसे महामारी घोषित कर दिया जाएगा, और plus two U T union union territory मतलब कि केंद्र शासित, दो केंद्र शासित प्रदेश और चौदह स्टेट्स में क्या कर दिया है, इसे महामारी घोषित कर दिया, ठीक है। अब देखते हैं उनमें कितने केसेज आए हैं, ठीक है। उससे पहले हम जानते हैं जो महामारी बोला, महामारी घोषित कर दिया है, इससे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि महामारी है क्या, ठीक है। तो कोई भी डिसीज का उसका जो स्प्रेड होने का जो कॉन्सेप्ट है वो ऐसा हो सकता है वो एक स्थान के बस एक स्थान पे सिमट के रह जाए हर सीजन, मतलब कि एक कांस्टेंट एरिया में सिमट के रह जाए, एक कांस्टेंट पॉपुलेशन पे उसका जो संक्रमण का खतरा है वो रहे, ठीक है। तो उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं हम एंडेमिक। एंडेमिक का मतलब हुआ, एक सेकेंड, क्या बोलेंगे उसे, एंडेमिक मतलब कि एक तरीके से स्थानिक बीमारी, स्थानिक मतलब कि एक पर्टिकुलर स्थान पे सिमट के रह जाए, ठीक है, उसे स्थानिक बीमारी बोल देंगे। आगे इसे एक पिक्टोरियल फॉर्म में भी दिखाएंगे, ठीक है। फिर देखते हैं उसके बाद आया हमारा क्या, एपिडेमिक, जो कि black fungus mucormycosis क्या हुआ है, घोषित हुआ है फोर्टीन स्टेट में, वो ही है हमारा एपिडेमिक। इसे क्या बोलेंगे हम, इसे बोलेंगे हम महामारी, महामारी, ठीक है। अब महामारी क्या हो गया, महामारी एक ऐसा है जो एक से ज्यादा स्टेट्स में, एक पर्टिकुलर कंट्री में कुछ पर्टिकुलर जनरेशन को, एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन को यदि इन्फेक्ट कर रही है तो वो किसके अंदर आएगी, वो महामारी के अंदर आएगी, ठीक है। लेकिन यदि वो पेंडेमिक घोषित कर दी, पेंडेमिक का मतलब ये है कि वो पूरी दुनिया को ग्लोबल लेवल पे बहुत बहुत सारी देशों में क्या कर रही है, अपना इन्फेक्शन कर रही है, और पर्सन टू पर्सन मतलब कि व्यक्ति व्यक्ति से व्यक्ति भी क्या हो रही है, वो स्प्रेड हो रही है, फैल रही है, तो उसे क्या बोल देंगे, पेंडेमिक बोल देंगे। इसका मतलब इसे क्या बोलेंगे, इसे बोल देंगे हम वैश्विक, वैश्विक महामारी, जो कि ग्लोबल के लेवल पे मतलब कि पूरे विश्व में होगी, ठीक है। उसके बाद इन तीनों से भी खतरनाक, पहले इन्हें देख लेते हैं, ठीक है। क्या होगा, मतलब कि एक पर्टिकुलर स्थान पे, ठीक है, यदि फैल रही है, जैसे मान लिया एक पर्टिकुलर बस अफ्रीका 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 में ही यदि इसका प्रकोप है पर्टिकुलर महामारी का, तो वो क्या होगी, वो हो जाएगी हमारी क्या, एंडेमिक। जैसे एपिडेमिक हो गई, ठीक है। एपिडेमिक क्या होगी, एक पर्टिकुलर कौन पर्टिकुलर स्टेट, पर्टिकुलर कंट्री के अंदर कुछ स्टेट्स में वो फैल गई है, या एक एक पर्टिकुलर कंट्री के अंदर बहुत ज़्यादा स्कोप है उसका, लेकिन पूरे विश्व में नहीं है, मतलब कि सभी कंट्रियों में नहीं है, ठीक है। तो उसे क्या बोल देंगे, उसे बोल देंगे हम एपिडेमिक, ठीक है। जैसे कि यदि black fungus की, white fungus की, yellow fungus की बात करें तो कहाँ पे स्प्रेड हो रहा है black fungus सबसे ज़्यादा, भारत में देखा जा रहा है, बाकी कंट्री में तो है नहीं। इसका मतलब ये भी क्या है, ये भी एक क्या है हमारा एपिडेमिक है, मतलब कि ये भी क्या होगा, एक महामारी, ठीक है, ये भी महामारी होगा। ठीक है, यदि बात करें विश्व लेवल पे, वर्ल्ड के लेवल पे बात करें, ग्लोबल लेवल पे बात करें, तो ये क्या होगा, इसे बोलेंगे हम पेंडेमिक, वैश्विक महामारी, जो क्या है पूरे विश्व में, पूरे ग्लोब में फैल गई है जल्दी, और वो क्या हो रही है, वो पर्सन टू पर्सन भी स्प्रेड हो रही है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, उसे बोल देंगे हम पेंडेमिक। ठीक है, अब इन तीनों से भी खतरनाक स्थानिक महामारी और वैश्विक महामारी से भी खतरनाक यदि हम एक जनता के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो वो है हमारा इन्फोडेमिक। अब समझते हैं ये इन्फोडेमिक है क्या। इन्फोडेमिक का मतलब है इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन प्लस क्या आएगा हमारा पेंडेमिक, पेंडेमिक, ये हो गया इन्फोडेमिक। ठीक है, अब इससे खतरा क्या है, इन्फोडेमिक का मतलब ये हुआ किसी पेंडेमिक के बारे में झूठी भ्रांतियां, ठीक है, मतलब भ्रांतियां फैला दी, कुछ गलत चीजें, जैसे कि मान लिया कोरोना वायरस के केस में मान लिया नींबू को नाक में डालने से क्या हो जाएगा, कोरोना वायरस भग जाएगा, पता चली न्यूज में सुबह को जिसने नींबू नाक में डाला उसकी सुबह डेथ हो गई। ठीक है, मान लिया तंत्रों मंत्रों से कोरोना वायरस चला जाएगा, ऐसे भी ऐसे भी कुछ इंसान है, ठीक है, जो सोच रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो अपनी अदा में हैं, ठीक है, कोरोना वायरस कुछ ना, ठीक है, क्योंकि अब इस इस सिचुएशन में क्या है, मान लिया कोई इंसान है, उसकी फैमिली में दूर दूर तक की फैमिली में कहीं पर भी कोई भी कोविड इन्फेक्टेड है ही नहीं, ठीक है, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए तो ये मजाक है कि कोई भी कुछ कोरोना वायरस नहीं है, ना कोई black fungus है, ना कोई white fungus है। लेकिन यदि किसी की फैमिली में दो या तीन केस या एक केस भी है, ठीक है, तो उसे पता है कि हाँ कोविड भी कोई चीज़ है, ठीक है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में रहना कि ये कुछ नहीं है, मेरी तो इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा है, मेरी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ज़्यादा है, ठीक है, मैं तो योग करता हूँ, ठीक है, मैं तो जिम करता हूँ, तो मुझे तो कुछ होगा नहीं, ठीक है, तो उस ओवर कॉन्फिडेंस में भी कभी कभी दिक्कत हो जाती है। तो क्या होगा, वो ऐसी ऐसी फैला के, जैसे मान लिया एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं इन्फोडेमिक, ये जो इन्फोडेमिक है ये मन जो हमारे ह्यूमन बीइंग है या सिटीजन्स है उनके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल कैसे है, ठीक है, तो जानते हैं जैसे कि मान लिया इन्फोडेमिक के अकॉर्डिंग क्या हमें हार्मफुल हो सकते हैं। मान लिया पहले बहुत ज़्यादा भ्रांतियां फैलाई कि वैक्सीन लगाने से क्या हो जाएगी, इंसान की डेथ हो जाएगी, बहुत ज़्यादा फीवर होगा, दो तीन दिन बाद डेथ हो जाएगी, तो क्या होगा, एक इंसान के माइंड में एक ऐसी इमेज बन गई कि भाई वैक्सीन मैं लगवाऊंगा उसके बाद क्या हो जाएगी, मेरी डेथ हो जाएगी। यदि मान लिया कोई फिफ्टी प्लस है या फोर्टी प्लस है, उसे वैक्सीन लगनी है, उसके घर वाले ने उन्हें फोर्स किया, मनाया किसी भी तरीके से, उन्हें लेके गए लेके गए उन्हें किसी तरीके से वैक्सीन लगा दी, लेकिन बाद में पता चला कि उसके अंदर इतना डर बैठा हुआ था उसके प्रति, वैक्सीन के प्रति, ठीक है, कि लगवाने के तुरंत बाद उसकी डेथ हो गई। ऐसे केस भी देखे गए हैं, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, उसके अंदर उसका डर ही इतना बैठा हुआ था कि उसे लगा कि ना होते हुए भी डेथ यदि नहीं भी होती तो उसने इतना सोच रखा था उसके बारे में हाइपोथेटिकल कि उसकी ना चाहते हुए भी क्या हो गई, उससे डेथ हो गई। इस वजह से सबसे ज्यादा खतरनाक क्या है हमारा, इन्फोडेमिक है, मतलब कि चीजों के बारे में क्या गलत ज्ञान, ठीक है, अवेयरनेस ना होना, कम अवेयरनेस, जो हमारी जागरूकता है उसकी कमी, ठीक है। और उसके बावजूद भी ये जो हमारी जो व्हाट्सअप फैमिली है वो तो है ही, उसमें कुछ भी चीज़, कोई भी चीज़ ली शेयर कर दी, भैया उसे लो, क्या कहते हैं अदरक लो, इसका काढ़ा बनाओ, उसका काढ़ा। हो सकता है कि काढ़ा क्या होगा, काढ़ा यूजफुल हो सकता है किसके लिए, हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि काढ़ा से, काढ़ा पीने से या फिर मान लिया कोई विक्स की भाप लेने से इससे कोरोना भाग जाएगा, ऐसा ऐसा कोई तथ्य नहीं ना यू एन ओ की तरफ से ऐसा कुछ आया है, ठीक है। तो वो हो गया, ये भी भ्रांतियां। जैसे मान लिया किसी डॉक्टर ने रिकमेंड किया नहीं, हमारा कोई दोस्त है उसने क्या किया कोरोना का चेक कराने के लिए, वो नेगेटिव आया आर टी पी सी आर में, ठीक है, आर टी पी सी आर में नहीं आया तो उसने क्या कराया, उसने सी टी स्कैन करा दिया, ठीक है। तो, तो आप भी गए, उसने कराया तो मैं भी करा दिया, जबकि सी टी स्कैन से क्या क्या किस चीज़ का खतरा है, कैंसर का खतरा है, ठीक है। स्टेरॉइड्स के भी लिए मना किया गया है लेकिन वो भी ले रहे हैं, ठीक है। जबकि अब नॉर्मल सी बात है, हर इंसान की बॉडी अलग है, ठीक है, उसकी इम्यूनिटी अलग है, तो इन्फेक्शन होने के तरीके भी अलग हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप वही सेम चीज़ जो इलाज दूसरे बंदे ने चलाया वो इलाज आपने चला दिया, ठीक है, तो वो भी क्या है, एक तरीके से अवेयरनेस की कमी है, ठीक है। तो अब अब इन्फोडेमिक समझ गए। इन्फोडेमिक का मतलब ये है कि एक पेंडेमिक के बारे में भ्रांतियां फैलाना, ठीक है, नई नई भ्रांतियां फैलाना, वो इन्फोडेमिक है। मतलब कि इन तीनों से भी ज्यादा हानिकारक क्या है हमारा, इन्फोडेमिक है। अब हमें इन्फोडेमिक भी समझ में आ गया, ठीक है। आगे चलते हैं, अब आते हैं हम किस पे, देश में black fungus का बढ़ता हुआ खतरा। अब देखते हैं black fungus में कहां कहां कौन कौन से राज्य बहुत ज्यादा इफेक्टेड हुए हैं किससे, black fungus से, ठीक है। तो क्या है black fungus, पहले क्या होता था, अभी कितने केसेस हैं, डेथ है ये, मतलब कि ये दो दिन पहले तक के आंकड़े हैं, टू सिक्सटी प्लस डेथ हो चुकी हैं इससे। अब ये इसके बारे में बोल के हम, हमारा मकसद डराने का नहीं है, ठीक है, बस अवेयर करने का है, ठीक है। और कितने केसेस आ गए हैं, नाइन थाउजेंड प्लस केसेस हैं किसके, black fungus के। जबकि पहला केस कहां देखा गया था इसका, गुजरात में, ठीक है। पहले क्या होता था, अब से बात करें, अब से पिछले सालों की बात करें तो इसके आठ से नौ के केस आते थे पूरे साल में, लेकिन इस बार क्या है, टोटल केसेस कितने, नाइन थाउजेंड है और टू सिक्सटी प्लस क्या है इसके डेथ है, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं हम किस किस राज्य में कितनी है, ठीक है। जैसा कि मैंने अभी बताया है, पहले क्या होता था, पहले हर राज्य में हर वर्ष कितने आते थे, भारत के, पूरे भारत के अंदर ही कितने थे, आठ से दस केसेस आते थे। लेकिन इस बार क्या हुआ, कोरोना की दूसरी लहर के बाद, सेकेंड वेव के बाद क्या है, नाइन थाउजेंड प्लस केसेस हैं किसके, black fungus के, ठीक है। अब देखते हैं किस राज्य में कितने हैं, ठीक है। यदि बात करें तो टोटल जितने भी राज्य हैं उन राज्य में black fungus के केसेस की बात करें तो total sixty to seventy percent या सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तो कौन कवर कर रहा है, हमारे कुछ राज्य ही, मतलब कि छह राज्य, जैसे मान लिया सबसे ज्यादा कहाँ पे हैं केसेस, गुजरात में, फिर महाराष्ट्र हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, उसके बाद आंध्र प्रदेश के बाद ले लिया मान लिया हमारा क्या हो गया, हमारा हो गया उसके बाद क्या आंध्र प्रदेश हो गया, कर्नाटक हो गया, या फिर हरियाणा हो गया, ठीक है। तो ये स्टेट है जहाँ पे मैक्सिमम केसेस देखे जा रहे हैं, ठीक है। दिल्ली में भी है, देखिए दिल्ली में डेथ के डेथ कितने देखे गए हैं, दिल्ली में डेथ देखी गई है एक से दो डेथ है, लेकिन केसेस बहुत हैं, दो सौ से ज़्यादा केसेस वहाँ पे आ चुके हैं, ठीक है। जबकि हम क्या कर चुके हैं, अब जो सेकेंड वेव थी कोरोना की, उस पर एक तरीके से क्या करें, कंट्रोल पा चुके हैं। जैसे कि मान लिया दिल्ली की बात करें तो बहुत अच्छे तरीके से दिल्ली ने क्या किया है, कोविड को कंट्रोल किया है। जैसे कि कभी अभी एक महीने पहले यदि बात करें, लगभग चौबीस अप्रैल की बात है, चौबीस अप्रैल के टाइम पे क्या था, वहां पे जो केसेस, पॉजिटिव केसेस की जो रेट थी वो लगभग थर्टी थर्टी सिक्स पहुंच गई थी, ठीक है। लेकिन अब कितनी है, टू पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। अब यदि बात करें हम कंट्री ने मतलब देश ने भी अच्छा कंट्रोल किया है, बात करें तो फोर लाख प्लस आ रहे थे केस हर दिन, ठीक है। यदि बात करें वन मंथ बिफोर की बात करें तो, ठीक है। और अब कितने हैं, आज की अपडेट की बात करें तो एक लाख छियासी हज़ार, ठीक है। मतलब कि बहुत कुछ, बहुत हद तक हमने सेकंड वेव पे क्या कर लिया है, कंट्रोल कर लिया है, ठीक है। अब बात करें कि किस स्टेट में कितने हैं, ठीक है, तो वो क्या होगा, सबसे ज़्यादा बात करें तो जैसा कि मैंने बताया था गुजरात में लगभग, मतलब कि जो जितने आंकड़े हम पे रिसर्च के बाद हमें पता चला उसके अकॉर्डिंग हम बता रहे हैं क्या होगा, गुजरात, गुजरात में कितने हैं, बाईस सौ इक्यासी, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर क्या आ जाएगा, महाराष्ट्र, ठीक है। फिर तीसरे नंबर पर क्या आ जाएगा हमारा, आंध्र प्रदेश, फिर चौथे नंबर पर मध्य प्रदेश में है, ठीक है। फिर उस पांचवें नंबर पे क्या है हमारा, राजस्थान, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा हमारा, कर्नाटक, ठीक है। फिर क्या आ जाएगा हमारा, हरियाणा। तो हमें दिख रहा है जैसे कि मतलब कि छः से सात जो स्टेट्स हैं उन्होंने लगभग जितने टोटल केसेस हैं उसका सेवेंटी परसेंट लपेट दिया, ठीक है। अब आगे बात करते हैं टोटल केसेस। तो टोटल केसेस की बात करें तो ये लिखा हुआ है, ठीक है। सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, हमारे गुजरात में ही है, बाईस सौ इक्यासी। उसके बाद दूसरे नंबर पे बात करें तो क्या इसमें हो जाएगा हमारा टू थाउजेंड मध्य प्रदेश। उसके बाद बात करें तो आंध्र प्रदेश कितने, नौ सौ दस। और बात करें राजस्थान तो राजस्थान में सात सौ, जैसा कि बताया था। तो ये पूरी लिस्ट है, ठीक है, जिसमें कहाँ कहाँ किस स्टेट में कितने केसेस देखे गए हैं उसका लेखा जोखा है, ठीक है। फिर आगे बात करें हम, आगे बात करें तो ये वो राज्य हैं किन राज्यों में कितनी मौतें, ठीक है, सबसे ज़्यादा मौत कहाँ हुई है उसके अकॉर्डिंग मौत कहाँ होंगी जहाँ पे सबसे ज़्यादा केस देखे गए होंगे। सबसे ज़्यादा मौत की बात करें तो कहाँ हुई है, महाराष्ट्र गुजरात वाले एरिया में, आंध्र प्रदेश वाले एरिया में, कर्नाटक वाले एरिया में, ठीक है। टोटल कितनी मौतें मौतें अभी तक कितनी डेथ रिकॉर्ड हुई हैं, दो सौ साठ प्लस। किसके जरिए, ये खाली mucormycosis के, मतलब कि खाली black fungus से हैं ये, ठीक है। उसके बाद करते हैं हम बात किसकी, white fungus की, जिसे जिसका साइंटिफिक नेम जो वैज्ञानिक नाम है क्या है हमारा, कैंडिडोसिस, ठीक है। अब हम इसके बारे में बात करेंगे, इसके symptoms क्या है, प्रिवेंशन क्या है, प्रिकॉशंस क्या रखने होंगे, या इसमें कौन सी मेडिसिन है, मेडिसिन तो जैसे पहले बता चुके वो ही है, ठीक है। तो इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, white fungus, जो कि क्या है, यदि मोर्टालिटी रेट की बात करें तो लगभग black fungus का था फिफ्टी परसेंट के करीब, मतलब कि यदि सौ इन्फेक्ट हो रहे हैं तो पचास की डेथ होनी तय है, ठीक है। यदि बात करें इसकी white fungus तो ये इससे भी ज़्यादा डेंजर है, ठीक है। कैसे, क्योंकि इसका मोर्टेलिटी रेट कितना है, अस्सी परसेंट है। डेथ रेट क्या है इसका, अस्सी परसेंट है, मतलब कि सौ में से चांस है अस्सी परसेंट क्या हो जाएंगे, अस्सी परसेंट की डेथ हो जाएगी यदि इफेक्ट। लेकिन इसका बचाव, इसमें हम क्या देते हैं, एंटी फंगल मेडिसिन देते हैं, तो इसमें चांस है बचने के। अब जो चार मरीज थे जो इन्फेक्ट हुए थे पटना में, वो चारों के चारों क्या हो चुके हैं, सही हो चुके हैं, ठीक है। अब बात करें तो क्या है, कोरोना वायरस ठीक हुए मरीज से black fungus के मामलों पर चिंता के बीच बिहार बिहार में white fungus के कई मामले सामने आए हैं, ठीक है। बिहार की राजधानी पटना में white fungus के कितने केसेस देखे गए, चार केसेस मरीज मिले हैं। उन चार लोगों में से एक क्या था, डॉक्टर था, क्योंकि नॉर्मल सी बात है व्हाइट के white fungus के केस में क्या हो रहा है, जो symptoms हैं वो तो आ रहे हैं सारे के सारे किसके जैसे, कोविड जैसे, ठीक है। लेकिन क्या हो रहा है, जब हम R T P C R करा रहे हैं, R T P C R का मतलब क्या हुआ, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। और क्या हो जाएगा हमारा, यदि पी सी आर की बात करें तो पॉलीमर चेन रिएक्शन, ये इसकी फुल फॉर्म है। तो क्या होगा, R T P C R test में क्या आ रहा है, वो नेगेटिव आ रहा है। जब उसका एंटीजन कराया जा रहा है, रैपिड एंटीजन, तब भी वो नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। फिर इसके केस में इसे पता लगाने के लिए, मान लिया जैसे वो डॉक्टर थे, ठीक है, शायद उनका वसंत करके कुछ नाम था, ठीक है, उन्हें लगा कि मेरे पास मेरे साथ सिम्टम तो वही है, लेकिन क्योंकि उन्हें समझ थी उस चीज़ की, तो उन्होंने अपना फंगल टेस्ट भी कराया, तो उसमें क्या है, वो वाइट फंगल पॉजिटिव आया उसके अंदर, क्योंकि symptoms तो कोविड जैसे थे, लेकिन निकला क्या, white fungus, क्योंकि वो कोविड के सारे जितने भी टेस्ट कराए वो सब में क्या है, नेगेटिव आए, ठीक है। तो क्या आएगा, इसका साइंटिफिक नेम मैंने बता दिया क्या है, कैंडिडोसिस, इसका मतलब इसे कैंडिडोसिस भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे बात करें तो सबसे पहले white fungus के symptoms क्या हैं। कुछ symptoms तो सेम है black fungus जैसे, जैसे मान लिया white fungus के मरीजों में क्या होगा, कोरोना जैसे लक्षण होंगे, एक तो बता ही दिया, लेकिन कोरोना पॉजिटिव नहीं आएगा ना तो आरटी पीसीआर में ना रैपिड एंटीजन में, ठीक है। यदि बात करें कोरोना के सभी टेस्ट क्या आएंगे, नेगेटिव, जो जैसा कि मैंने बताया, ठीक है। उसके बाद बात करें हम क्या आएगा, एच आर सी टी जांच में फेफड़ों में दिखने के लक्षण, मतलब कि क्या होंगे, हमें क्या कराना पड़ेगा, H R C T test ये कराना पड़ेगा, इसमें चांस है इसके आने के, या ब्लड टेस्ट कराया उसमें आने के चांस है, मतलब कि क्या आएगा, हाई रेजोल्यूशन कंप्यूटर टोमोग्राफी ये कराना है हमें, मतलब कि एच आर सी टी में white fungus के आने के चांस ज़्यादा हैं, तो ये टेस्ट हम करा सकते हैं उसमें, ठीक है। फिर क्या आएगा, ऑक्सीजन सपोर्ट वाले कोरोना मरीजों को खतरा, ऑक्सीजन सपोर्ट में है तो नॉर्मल सी बात है, ऑक्सीजन सपोर्ट में है या वेंटिलेटर पे है तो उनकी इम्यूनिटी पहले से सप्रेस हो गई होगी, ठीक है, इम्यूनिटी डाउन होगी तो उनके लिए खतरा है। जो स्टेरॉइड स्टेरॉइड्स ले रहे हैं उन्हें खतरा है, ठीक है। तो जैसे कि इसकी जांच किससे हो सकती है, बलगम के कल्चर से भी क्या हो सकता है, इन्फेक्शन की जानकारी मिल सकती है, ठीक है। तो ये तो तरीके हो गए, मतलब ये हमने देख लिए क्या है लक्षण क्या है किसके, white fungus के, कैंडिडोसिस के, ठीक है। उसके बाद देखते हैं इफेक्ट, प्रभाव क्या क्या है इसके, ठीक है। अब क्या कर सकता है white fungus, क्योंकि उससे भी ज्यादा खतरनाक है, तो white fungus के केस में क्या होगा, white fungus से फेफड़ों में संक्रमण होने के खतरे, क्योंकि ये भी क्या कर रहा है, हमारे लंग्स को इफेक्ट कर रहा है, ठीक है। उसके बाद बात करें तो ये स्किन हो गए, नाखून हो गए, मुंह हो गया, इनको क्या कर रहा है, संक्रमित कर रहा है, ठीक है। ये हमारे जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उन्हें भी, जो जनन अंग है उन्हें भी क्या कर सकता है, इन्फेक्ट कर सकता है क्या, white fungus. बात करें अमाशय हो गया, आंत हो गया, किडनी हो गई, ब्रेन हो गई, इनको भी इससे क्या है, खतरा है, किससे, white fungus से, ठीक है। बात करें तो ये क्या है, इसके लिए क्या कराना पड़ रहा है, इसके लिए करवाना पड़ रहा है क्या, उच्च रिजोल्यूशन कंप्यूटेड टोमोग्राफी, मतलब कि यही क्या बताया था मैंने, H R T C test कराना पड़ रहा है, ठीक है, क्योंकि ये आर टी टेस्ट में एक तरीके से आने लगे, ना कि जो हमारे कौन से टेस्ट हो रहे हैं, जो R T P C R हो रहा है या फिर रैपिड एंटीजन हो रहा है कोविड के लिए, उसके अंदर ही इसका कोई भी वो नेगेटिव ही आ रहे हैं, तो इसका मतलब हमें क्या करवाना पड़ रहा है, हमें करवाना पड़ रहा है इसके केस में एच आर टी, ठीक है। अब आते हैं कोविड नाइन्टीन के साथ भ्रम। अब भ्रम कैसे है, अब नॉर्मल सी बात है, symptoms तो आ रहे हैं बॉडी के अंदर वैसे ही सेम, जो सामने वाला है उसे फील भी ऐसा ही हो रहा है कि मैं मुझे क्या है, मुझे कोविड है, लेकिन इसके केस में हो क्या रहा है, कोविड के लक्षण तो हैं लेकिन कोविड नहीं है। जो हमारी सारी रिपोर्ट्स हैं वो क्या आ रही है, नेगेटिव आ रही है, तो भ्रम है। मतलब कि नॉर्मल सी बात है, यदि कोई कोई इंसान कोविड से इन्फेक्टेड है तो उसके केस में क्या होगा, उसके केस में हम उसे क्या दे रहे होंगे, हम उसे कैसी कैसी मेडिसिन देंगे, एंटीवायरल, क्योंकि जो कोविड है वो किससे हो रहा है, वायरस से हो रहा है, लेकिन जबकि फंगल को ये है फंगस से संक्रमित, व्हाइट फंगल, तो इसका मतलब क्या होगा, हमें देनी है anti fungal disease, anti fungal medicine, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसमें भ्रम हो गया, मतलब कि दोनों में कोई सी भी, मतलब मान लिया हमने चला दी एंटीवायरल था फंगल, हमने चला दी एंटी फंगल क्या था, क्या एंटी वायरल चलानी थी, ठीक है। तो अब क्या होगा, जैसे मान लिया यदि कोविड होता तो हम चलाते एंटीवायरल, रेमडेसिविर हो गई, ठीक है। यदि होता हमारा क्या, ये white fungus या black fungus, तो हम चलाते हैं एंटी फंगल मेडिसिन, ठीक है, तो उसका भ्रम है। दूसरा क्या है, white fungus का गंभीर संक्रमण क्या हो रहा है, फेफड़ों को उसी तरह प्रभावित करता है जैसे कि कोरोना वायरस, ठीक है, इसी वजह से इसके साथ भ्रम है, ठीक है। सीने में दर्द उठना, फिर उसके बाद क्या होगा, सांस लेने में तकलीफ, मतलब कि सांस लेने में तकलीफ होगी बहुत ज़्यादा, और क्या होगा, हमारा जो ऑक्सीजन सैचुरेशन है वो भी क्या हो जाएगा, डाउन जाएगा, ठीक है, तो उससे भी पता चल जाएगा। लेकिन ये भी क्या है, ये तो कोरोना वायरस के लक्षण थे। उसके बाद अन्य लक्षण की बात करें तो अन्य बीमारी से भी भ्रमित हो सकते हैं, जैसे कि मान लिया वही एंटी फंगल वाला जो कॉन्सेप्ट बताया कि एंटी फंगल जबकि है हमें white fungus या black fungus, और हम ले रहे हैं एंटीवायरल रेमडेसिविर, तो उससे हमारी इम्यूनिटी और और ज़्यादा डाउन हो जाएगी, ठीक है। फिर बात करें, अब देखो वो जो चार लोग कहाँ पे हुए थे, पटना में, ठीक है, बिहार की राजधानी पटना में इन्फेक्ट हुए थे, वो चारों के चारों क्या हो चुके हैं, सही हो चुके हैं white fungus से, ठीक है। अब यदि बात करें हम प्रिवेंशन की, प्रिवेंशन क्या है white fungus की, ठीक है, तो इसके केस में होगा white fungus सहित किसी भी रोगजनक बीमारी से सुरक्षा के लिए क्या करना है, सी डी सी सी डी सी क्या है, कन, क्या है, centers of diseases control and prevention, ठीक है। इसने क्या किया, क्या है, पौधे के पदार्थ को छूते समय सुरक्षात्मक कपड़े जैसे कि ग्लव्स, दस्ताने पहन सकते हैं हम, ठीक है, या फिर कोई भी लंबा आस्तीन पहन सकते हैं, ठीक है, जिससे कि हम क्या ना हो उसके टच में ना आए, ठीक है। मतलब कि कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ से फंगल के आने के चांस बहुत ज़्यादा हैं, वो चाहे वो कोई मॉइस्चर कंटेंट चीज़ हो, ठीक है, नमी वाली चीज़ हो, ज़्यादा आर्द्रता वाली चीज़ हो, उसमें उसे छूने से क्या करें, परहेज करें, ठीक है। white fungus क्या है, black fungus से भी ज़्यादा खतरनाक है, जैसा कि मैं बता चुका हूँ। उसके बाद क्या होगा, ठीक है, अब ये वो ये इसके बारे में दे रखा है कि एंटीबायोटिक क्या है, ठीक है, मतलब कि ब्लड टेस्ट करा सकते हैं इसके केस में, या फिर वही एच आर सी टी, ठीक है। अवॉइड, बचाव किस चीज़ से करें, ठीक है, डॉक्टर को क्या है, डॉक्टर ने बताया कि white fungus से बहुत आसानी से बचा जा सकता है, ठीक है। क्या, कैसे, ऑक्सीजन या वेंटिलेटर पर मौजूद मरीज, या फिर मान लिया डायबिटीज़ के पेशेंट्स हैं या स्टेरॉइड लेने वाले पेशेंट्स हैं, उनके लिए थोड़ी दिक्कत है, लेकिन बाकी सबके लिए क्या है, बाकी सबके लिए आसानी है, मतलब कि बचने के चांस ज़्यादा हैं, ठीक है। बात करें हम cylinder humidifier, oxygen cylinder humidifier में क्या कर रहे हैं हम, जो यूज कर रहे हैं वाटर का, तो हो सकता है वो वाटर हम कैसा करें, टैप का यूज कर लें, तो हमें कैसा यूज करना है, वो प्योरीफायर यूज करना है, जिस, जिससे कि उसके अंदर का जो फंगल है, फंगल इन्फेक्शन है, वो खत्म हो जाए, ठीक है। उसके बाद हम उसका यूज करेंगे। ये भी इसका क्या है, क्या है हमारा अवॉइड, मतलब कि इन चीज़ों से हमें बचना है, ठीक है। उसके बाद बात करें तो आ जाएंगे हमारा ट्रीटमेंट, मतलब कि उपचार। वही डॉक्टर के अनुसार क्या है, white fungus के मरीजों को एंटी फंगल दवाई देनी चाहिए, ठीक है। उसमें से भी एक मेडिसिन का नाम मैं बता चुका हूं, एक मेडिसिन है इसमें, एक सेकेंड, जो मैंने black fungus के लिए बताई थी मेडिसिन, वही मेडिसिन इसमें काम आएगी। हाँ ये रही, क्या है ये, एम्फीटेरोसिन, ठीक है। ये भी क्या है, एंटी फंगल मेडिसिन है, तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं हम इसमें। अब देखो, जैसा कि हमने जैसे जैसे इसके सिम्टम्स देखे, बहुत सारी चीज़ों को हमारी कोई क्या कर रहा है, अफेक्टेड कर रहा है, इसका मतलब हमें ये तो पता चला कि जो white fungus है वो क्या है, वो ज़्यादा हार्मफुल है किससे, black fungus से। अब इन दोनों से भी ज़्यादा हार्मफुल है yellow fungus, ठीक है, उसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो इसके बाद क्या आ गया हमारा yellow fungus, ठीक है। yellow fungus क्या है, अब ये अब ये कौन सी नई महामारी आ गई, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये भी एक फंगल जनित बीमारी है, ठीक है, फंगस से कवक से होने वाली है। तो क्या आएगा, कोरोना वायरस के बाद दिल्ली एन सी आर में या गाजियाबाद के पास ब्लैक में white fungus के बाद yellow fungus के भी क्या देखे गए हैं, संक्रमण का मामला सामने आया। एक ही है गाजियाबाद, दिल्ली गाजियाबाद के बॉर्डर पे ही है, ठीक है। तो एक ही है, मतलब पहले उसे black fungus हो चुका था, फिर white fungus, और उसे भी क्या, उसमें एक और फंगस के देखे गए संक्रमण, क्या, yellow fungus, ठीक है। तो पीला कवक जो आंतरिक रूप से बढ़ता है, ठीक है, यह इन दोनों फंगस से भी ज्यादा खतरनाक है, ठीक है। अब देखो, लक्षण दिखने पर शीघ्र उपाय के लिए कहाँ पे, डॉक्टर के पास, डॉक्टर के पास संपर्क करें। ये हो गया हमारा क्या, yellow fungus. अब इसके रीजन क्या है, कारण क्या है। पहले तो पीले कवक के कारण उच्च आर्द्रता, वो जो कि हमने white fungus में भी देखा था, उच्च आर्द्रता मतलब कि हाई ह्यूमिडिटी वाले एरिया में पुराने भोजन तक से हो सकता है। उसके बाद अभी तक मिली जानकारी के मुताबिक yellow fungus गंदगी के कारण मरीज में फैल सकता है, मतलब कि सफाई रखें, गंदगी से फंगस का फंगल इन्फेक्शन का खतरा ज़्यादा है, ठीक। घर के आसपास सफाई रखें, स्वच्छता का ध्यान रखें, ठीक है, स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। फिर क्या है, बैक्टीरिया और वायरस से दूर किया जा सकता है। इनके अलावा पुराना खाना या मतलब बासी खाना न खाएं। ये क्या है, एक तरीके से हमारे क्या हो जाएंगे, रीजंस भी हैं और प्रिकॉशंस भी हैं एक तरीके से, ठीक है। उसके बाद बात करें हम symptoms क्या हैं white fungus के, तो ये क्या है, जैसे येलो, अभी इसकी yellow fungus की बात करें तो क्या आएंगे, बहुत सारे लक्षण तो पहले वाले हैं, लेकिन इसमें कुछ लक्षण क्या हैं, नए हैं। जैसे मान लिया थकान होना, बहुत ज़्यादा थकान होना, ये भी किसका है, ये भी symptoms किसका है, yellow fungus का, ठीक है। कमजोरी महसूस होना, ठीक है, भूख ना लगना, बिल्कुल भी भूख ना लगना, ठीक है, या फिर कम भूख लगना। फिर उसके बाद क्या है, आंखों का धंसना, मतलब कि आंखों का अंदर धंसना, ये भी किसका सिम्टम है, ये भी हमारा yellow fungus का है, ठीक है। इसके अलावा अगर मरीज के शरीर पर कोई घाव है तो उसमें से मवाद का रिसना, ठीक है, ये भी है। या शरीर में कई अंग काम करना बंद कर दें, ये भी किसका है, symptoms हमारे yellow fungus के हैं, ठीक है। अब बात करें हम ट्रीटमेंट क्या है इसके। अब देखो same white fungus black fungus जैसे ही है लगभग। यदि यह फंगस सही समय पर पकड़ लिया जाए, ठीक है, तो इसका इलाज किया जा सकता है। उसके बाद yellow fungus एक मरीज कहाँ पे देखा गया, जैसे कि मैंने बताया अभी गाजियाबाद और दिल्ली के बॉर्डर पे, गाजियाबाद में एक मरीज देखा गया है जो कि अब सही हो गया। जैसा कि हमने क्या देखा था, एम्फोटेरेसिन मेडिसिन का यूज किया, किसमें हुआ था, जैसे कि black fungus में, white fungus में, तो yellow fungus में भी इसी मेडिसिन का यूज देखा जा रहा है, ठीक है। तो इसी का इंजेक्शन दिया जा रहा है। एक एंटी फंगल दवा है जो कि एक एंटी फंगल दवा, जैसे कि मैं पहले बता चुका हूं, ठीक है। इस दवा का उपयोग yellow fungus के मरीजों पर भी किया जा रहा है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया क्या, yellow fungus का ट्रीटमेंट। उसके बाद बात करें तो क्या आएगा हमारा, आ गया ये।